हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI zero nine lesson three भारतीय राष्ट्रवाद पर परिप्रेक्ष्य वन पढ़ने वाले हैं। वीडियो इंपॉर्टेंट है, चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, इस Lesson 3 के अंदर में टोटली हमें तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ना है। इनके अंदर में कई सारे टॉपिक्स बनते हैं, बट मेनली तीन इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं: उपनिवेशवादी, राष्ट्रवादी और मार्क्सवादी। इन तीनों विचारधाराओं के अंदर में हमें ये पढ़ना है कि इनके अनुसार भारतीय राष्ट्रवाद किस प्रकार का था। ठीक है, समझ में आता है। उपनिवेशवादी, राष्ट्रवादी और मार्क्सवादी के अनुसार भारतीय राष्ट्रवाद किस प्रकार का था। सिंपल सा ये क्वेश्चंस बनकर आते हैं। ठीक है, इनके अंदर में कई सारे विचारक आते हैं जिन्होंने अपना विचार व्यक्त किया। फॉर एग्जाम्पल जैसे जेम्स मिल हो गया, ठीक है, विडन स्मिथ हो गया। तो इस तरह करके कई सारे विचारक आएंगे, भारतीय विचारक भी आएंगे। ठीक है, तो उनके बारे में हमें पढ़ना है कि उन्होंने क्या कहा भारतीय राष्ट्रवाद को लेकर। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले दोस्तों मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अपनी नोटबुक लेकर बैठे, क्योंकि वीडियो लेक्चर बेस होने वाली है। मैं बोलूंगा आपको नोट डाउन भी करना पड़ेगा कई जगह पे, तो आप उसको लेकर बैठें जिससे आप नोट डाउन कर सकें। और कहीं पे कोई डाउट रहता है तो कमेंट करके पूछ लें, कमेंट बॉक्स ओपन है आप सभी के लिए। नहीं तो डिस्क्रिप्शन में सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप डायरेक्टली Join कर सकते हैं। Twitter, Telegram, Instagram कहीं भी जाकर Join करो, ठीक है, वहाँ पे आप डायरेक्टली पूछ सकते हो। ठीक है, समझ में आता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं उपनिवेशवादी परिप्रेक्ष्य की, तो यहाँ पे कई सारे स्टूडेंट्स की कंफ्यूजन होगा, परिप्रेक्ष्य मतलब क्या होता है। परिप्रेक्ष्य मतलब होता है एज it is. ठीक है, एक तरह से जो दर्शाया गया है, जो जैसा था उसको उसी तरह से दर्शाना बिना कोई बदलाव के। ठीक है, सिंपल सी लैंग्वेज में ये कहते हैं। ठीक है, परिप्रेक्ष्य का मतलब। अब इस लेसन के अंदर में, इस टॉपिक के अंदर में हमें क्या पढ़ना है, उपनिवेशवादी परिप्रेक्ष्य। देखो, तो अलग अलग समर्थक लोग हुए, जैसे मान लो आईपीएल का एग्जाम्पल ले लेते हैं। ठीक है, आईपीएल इंडियन प्रीमियर लीग अभी जस्ट खत्म हुआ, गुजरात टाइटंस जीत गई। इसके अंदर में टोटल इस बार दस टीमें थी। ठीक है, और आपके घर में मान लो टोटल दस मेंबर हैं, दस मेंबर हैं, कुछ लोग, दो लोग मान लो आरसीबी बेंगलोर को सपोर्ट कर रही है, चार लोग मान लो चेन्नई को सपोर्ट कर रहे हैं, चार लोग मुंबई को सपोर्ट कर रहे हैं, ऐसी दस हो गया, तीन मतलब ये दस लोगों ने तीन टीम को सपोर्ट किया, चार मुंबई को, चार चेन्नई को, दो बेंगलोर को, इस तरह से किया। ठीक है, तो ये क्या हुआ, ये बट गए। ठीक है, आपस में बट गए और इनकी विचारधारा जो थी टीमों को लेकर वो भी बट गई। ठीक है, ये जो चार सपोर्ट कर रहे थे मुंबई को, इनका मानना है मुंबई बेस्ट है, इनका मानना है ये बेस्ट है, इनका मानना है ये बेस्ट है। ठीक है, समझ में आता है। तो उसी तरह से क्या हुआ कि भारत के जब राष्ट्रवाद की हम बात करते हैं तो राष्ट्रवाद की शुरुआत कब हुई, जब हम अंग्रेजों के गुलाम बन चुके थे, उपनिवेश हम बन चुके थे अंग्रेजों के, और बनने के बाद जब हमने अपनी आज़ादी के लिए लड़ाई शुरू करी, ठीक है, तो लड़ाई शुरू करने के लिए हम किसकी भावना रखकर लड़ाई करते हैं कि देश की भावना। ठीक है, जब हमारे मन में देश राष्ट्र की भावना आती है ना, उस उस समय राष्ट्रवाद भी उत्पन्न हो जाता है।
ठीक है, कभी भी कोई भी चीज़ें जब होती हैं उस समय अगर आपके मन में राष्ट्र की भावना हो, देश को लेकर अगर आप सोचते हो, तो राष्ट्रवाद की भावना अपने आप आ जाती है। ठीक है, तो जब राष्ट्रवाद की भावना आई तो वहाँ पे जो लोग थे, जो विचारक थे, उनके विचार भी बटे। ठीक है, कुछ विचारक जो उपनिवेशवादी समर्थक थे तो वो उपनिवेशवादी के अंदर चले गए। ठीक, कुछ विचारक राष्ट्रवादी समर्थक थे तो राष्ट्रवादी विचारक बन गए, कुछ मार्क्सवादी समर्थक थे तो मार्क्सवादी बन गए। तो इस तरह से वो तीनों तीन जगह डिवाइड हो गए, जिस तरह से हमने यहाँ पे आईपीएल टीम के साथ अपने फैन बेस डिवाइड किया था। ठीक है, समझ में आता है एग्जाम्पल से। अब यहाँ पे हम बात करेंगे जो भी उपनिवेशवादी समर्थक विचारक थे उन्होंने क्या कहा। तो यहाँ पर यह देखने के लिए मिलता है उपनिवेशवादी समर्थक विचारकों में ज्यादातर अंग्रेज थे। अंग्रेज कहने का मतलब क्या, जो विदेशी विचारक आए वो थे। भारतीय विचारकों का बहुत कम रुझान यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। ठीक है, अब यहाँ पर क्या बात किया जाता है, जैसे कि सबसे पहले विचारक के तौर पर आते हैं जेम्स मिल। जेम्स मिल कहते हैं कि जेम्स मिल तो साफ इंकार कर देते हैं कि भारत एक राष्ट्र है। ठीक है, भारत को एक राष्ट्र मानने से इंकार कर देते हैं और जेम्स मिल कहते हैं भारत एक उपनिवेश है, राष्ट्र नहीं है। ठीक है, तो जेम्स मिल ने क्या कहा उपनिवेशवादी को लेकर कि भैया भारत क्या है, एक राष्ट्र नहीं है। ठीक है, एक राष्ट्र नहीं है, भारत क्या है, एक उपनिवेश है। ठीक है, उसने ये बोला। अब उपनिवेश मतलब क्या होता है, उपनिवेश मतलब उप मतलब होता है, उपनिवेश को दो पार्ट में बांट देते हैं। उप मतलब होता है किसी के ऊपर और निवेश मतलब होता है अधिकार करना। ठीक है, तो किसी के ऊपर अधिकार जमा लेना उपनिवेश कहलाता है। अधिकार करना, इन्वेस्टमेंट करना, ठीक है, किसी के ऊपर अपना अधिकार जमाना उपनिवेश कहलाता है। अब ब्रिटेन हमारे ऊपर आया, हमारे घर में आया, भारत में आया, थोड़ा सा जगह मांगा कि भैया मैं व्यापार करना है, थोड़ा सा जगह दे दो। थोड़ा सा जगह करते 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 उसने पूरे भारत पे अपना रूल रेगुलेशन कायम किया और अपने अकॉर्डिंग पूरे भारत को रेगुलेट किया कि क्या रूल बनना चाहिए, किसको क्या करना चाहिए। ठीक है, सब कुछ उसने अपने अकॉर्डिंग किया और 200 सालों तक ये सारी चीज़ें चली। और जब हमने भारतीय राष्ट्रवाद की शुरुआत करी, ठीक है, जब हमने अपने देश की आज़ादी की लड़ाई शुरुआत करी, तो वो भी एक बहुत लंबा संघर्ष रहा। उसमें कई सारे लाखों की जानें गई, कई सारे लाखों का संघर्ष रहा, कई सारे आंदोलन हुए। उसके बाद जाकर आज ये वीडियो मैं बना रहा हूँ और आप ये वीडियो देख रहे हो, इतनी लंबी संघर्ष रही है। ठीक है, ये समझ के चलिए आप। ठीक है, तो पहला विचारक आते हैं जेम्स मिल, जिन्होंने कहा कि भारत एक राष्ट्र नहीं है, ठीक है, वो एक उपनिवेश है। उसके बाद वो कहते हैं कि भारत के अंदर में क्या है, एकता का अभाव है। ये तो मैं अभी भी एग्री करता हूँ। ठीक है, और ये लाइन आपको हर जगह देखने के लिए मिलेगा इस बुक लेसन के अंदर में। जेम्स मिल ने साफ साफ कहा कि भारत के अंदर में क्या है, एकता का अभाव है। भारत में एकता लाने में उपनिवेशिक शासक की भूमिका रही है। ठीक है, वो ये मान करके चलते थे जेम्स मिल कि जो अंग्रेज थे जिन्होंने हमें अपना गुलाम बनाया है, उनका बहुत बड़ा रोल रहा है भारत के अंदर में एकता स्थापित करने का, उपनिवेशिक शासक का। ऐसा क्यों? क्योंकि देखो, जब वो गुलाम बनाए हमें, ठीक है, तो गुलाम बनाए तो हम तो सारे अलग अलग थे, वो हिंदू है, मैं मुस्लिम हूँ, वो छोटे जाति का है, मैं बड़े जाति का हूँ, ठीक है, मैं अधिकारी हूँ, वो पढ़ा लिखा नहीं है, मैं पढ़ा लिखा हूँ। तो इस तरह से बहुत ज़्यादा अनगिनत चीज़ों में बटा हुआ था भारत। विविधताओं का शहर है वो मानता हूँ, पर इतना ज़्यादा विविधता रखना मन में, मतलब वो बाहर से दिखे, मन में रखने वाली चीज़ नहीं होती ये चीज़ें, ठीक है। तो उस तरह से भारत बटा हुआ था। पर जब अंग्रेज़ों से लड़ाई लेने की बारी आई, ठीक है, कि हमें आज़ादी लेना है, तो वहाँ पे सब ने ऑलमोस्ट हिंदू ने मुस्लिम को भूला, मुस्लिम ने हिंदू को भूला, ठीक है, एक होकर लड़ा, ठीक है, छोटी छोटी जाति हो, बड़ी जाति हो, ठीक है, पढ़ा लिखा हो, अनपढ़ गवार हो, सबने मतलब एक साथ आकर लड़ा, ठीक है, और तब हमें आज़ादी मिली। तो यहाँ पे कहते हैं जेम्स मिल कि भारत में एकता लाने में औपनिवेशिक शासक की भूमिका थी, और इस बात से मैं भी यहाँ पर थोड़ा सा एग्री करता हूँ, ठीक है, समझ में आता है। तो ये तीन पॉइंट जेम्स मिल बोल के चले गए। उसके बाद आते हैं यहाँ पे नए विचारक जिनका नाम होता है स्टैची और जॉन सीले, ठीक है। यहाँ पे अगले विचारक आते हैं स्टैची और जॉन सीले, ठीक है, स्टैची और जॉन सिले। स्टैची और जॉन सिले क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि भारत का एक राष्ट्र बनना असंभव है। सीधा सीधा बोल के जाते हैं कि भारत का एक राष्ट्र बनना, ठीक है, राष्ट्र के तौर पे बनना असंभव है, ठीक है, ये स्टैची और जॉन सिले बोल के जाते हैं, ठीक है। ये कहते हैं कि भारत विरोधी धर्मों, नृत्य जातियां, भाषाएं और क्षेत्रीय समूहों का जमावड़ा है। भारत के अंदर में कई सारे धर्म हैं, ठीक है, कई सारे जातियां हैं, नृत्य जातियां, ठीक है, छोटी बड़ी कई सारी जातियां हैं, कई सारे भाषाएं हैं, ठीक है, कई सारे समूह हैं, क्षेत्रीय समूह हैं, और इन सभी का पूरा ग्रुप है भारत, ठीक है। एक नहीं है भारत ऐसी भारत बन गया। अगर आप ब्रिटेन में चले जाओ, अमेरिका में चले जाओ, तो आपको ज़्यादातर <coughs> सॉरी दोस्तों, सॉरी, देखो यहाँ पे जो स्टैच्यू और जॉन सिले आते हैं, ये कहते हैं कि भारत में कई सारी जातियाँ हैं, कई सारी धर्म हैं, कई सारी भाषाएं हैं, कई सारे क्षेत्रीय समूह हैं, ठीक है। इसके कारण से ये भारत कभी भी एकता नहीं बन सकता, इसके अंदर एकता स्थापित नहीं हो सकती है, ये मानकर चलते हैं। पर अगर आप मान लो अमेरिका जाते हो, ब्रिटेन जाते हो, किसी भी यूरोपीय कंट्री में जाते हो, तो वहाँ पे ऑलमोस्ट आपको एक कास्ट के लोग दिखेंगे, एक तरह के लोग दिखेंगे। थोड़ी बहुत अगर डाइवर्सिटी भी देखोगे ना तो बहुत कम मात्रा में एक दो परसेंट चार परसेंट का दिखेगा, पर भारत के अंदर में बड़ी मात्रा में डाइवर्सिटी है, ठीक है। इसको बेस मानकर स्टैची और जॉन सिले कहते हैं कि भारत में कभी भी एकता स्थापित नहीं हो सकता है और भारत एक भारत का एक राष्ट्र बनना असंभव है। इन दो पॉइंट्स के ऊपर में जॉन सिले और स्टेली बोलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगले विचारक आते हैं Valentine de Chirol. Valentine de Chirol करके आते हैं। तो चिरोल क्या कहते हैं? चिरोल यहाँ पे कहते हैं कि भारत केवल भौगोलिक अभिव्यक्ति है, ठीक है, भारत के अंदर में क्या है, भौगोलिक अभिव्यक्ति है और इस भूगोल का निर्माण भी अंग्रेजों ने किया, ठीक है। भारत जिस तरह से दिखता है, जैसे मतलब जो हमारा नक्शा है भौगोलिक आधार पर, ठीक है, कि ऊपर में कश्मीर है, इधर ये है, ऐसे ये है, ये है, ठीक है, तो वो कहता है कि जो भी भारत दिखता है आपको भौगोलिक अभिव्यक्ति है, इसका भी निर्माण, जो इसका भूगोल का निर्माण है ना, अंग्रेजों ने ही किया। कैसे? इस बात से मैं भी एग्री करता हूँ। कैसे? भारत इतना बड़ा तो है, पर आपको पता होगा कि जब अंग्रेज भारत छोड़ के गए तो पाँच सौ पैंसठ राजवाड़ों में बटा था भारत। ठीक है, पाँच सौ पैंसठ राजवाड़ों में बटा था। क्यों? अंग्रेजों ने तो पहले इसको एक कर दिया था, पर बाद में पाँच सौ पैंसठ में कैसे बटा? तो अंग्रेज जब गए तो उन्होंने एक रूल पास किया कि भाई जो जैसा स्थिति था मेरे आने से पहले उसी स्थिति में आ जाएगा और सब अपने मन के मालिक हैं, जो जैसे मर्जी कर ले। तो जो भी राजा थे जिनको राजा से हटा दिया गया था वो सारे वापस से राजा बन के पाँच सौ पैंसठ राजा हो गए भारत के अंदर में। और सारे ने टुकड़े टुकड़े कर रखे थे। टोटल भारत के पाँच सौ पैंसठ टुकड़े थे। अगर आप सरदार वल्लभ भाई पटेल की थोड़ी सी उनके बारे में पढ़ोगे, जो उन्होंने बनाया था किस तरह से भारत को जोड़ा, उसके बारे में पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगा। ठीक है, तो ये चिरो यहाँ पे जो आते हैं चिरोले, चिरोल कहते हैं कि भाई भारत क्या है, भौगोलिक जो आप स्थिति देखते हो अभी वो भी अंग्रेजों ने ही किया है, ये मानकर चलते हैं चिरोल। ठीक है, और इस बात से मैं भी एग्री करता हूँ। आगे मैं बात करूँ तो एक स्मिथ, विस्टन स्मिथ करके, विसेंट स्मिथ करके एक आते हैं विचारक। ठीक है, स्मिथ क्या कहते हैं? स्मिथ कहते हैं कि भारतीयों के बीच एकता की बुनियादी कमी थी। ठीक है, भारत के जो लोग थे उनके बीच में एकता की बुनियादी कमी रही है, इसलिए वो अरबों, तुर्कों और अफगानियों से आक्रमण का शिकार हुए। अगर भारत के अंदर में एकता होती तो कभी भी वो अरबों का शिकार नहीं बनते, तुर्कों का शिकार नहीं बनते, अफगानियों का शिकार नहीं बनते। ये जो स्मिथ आते हैं, विस्टन स्मिथ आते हैं, वो कहते हैं, और इस बात से मैं भी एग्री करता हूँ। क्योंकि आप अगर भारत की हिस्ट्री पढ़ोगे दोस्तों तो आप क्या देखोगे, स्टार्टिंग से ही हमारे ऊपर आक्रमण होते गए हैं। ठीक है, और हमने उन आक्रमण को सहा है। ठीक है, जैसे आप देखो सोमनाथ का मंदिर कितनी बार तोड़ा महमूद गजनी ने, पर हम कभी भी उसको पलट के जवाब दिए ही नहीं। ठीक है, और अगर कोई राजा हिम्मत भी करता ना कि भैया हमें जाना है और उसको जवाब देना है, तो बाकी राजा पीछे हट जाते कि यार मेरी थोड़ा ना प्रॉब्लम है, मैं क्यों जवाब दूं। ठीक है, सिंपल सी बात ये। एक गली का एग्जांपल ले लो, गली के अंदर में ना गंदगी हो रही है, एक घर वाला बोला बाकी घर वालों को कि चलो यार साथ में मिलकर करवाते हैं इसका, तो उसने बोला यार तेरे घर के ज़्यादा नज़दीक में गंदगी हो रही है, मेरा घर यहाँ पर है, मैं क्यों जाऊँ। अबे भाई गली तो तेरी भी है, गली तो उसमें गली में भी तुम भी रहते हो, आज मेरे घर के पास हो रहा है गंदगी फेंक के जा रहे हैं, कल क्या पता ये गंदगी इधर फुल हो जाए तो तुम्हारे घर के पास फेंकने लग जाए फिर। तो ये चीज़ें इस तरह से हमारे भारत के अंदर में बहुत ज़्यादा है और आज भी है। ठीक है, ये एग्जाम्पल जो गली वाला दिया ना, ये तो करंट एग्जाम्पल, आप ये मान के चलो मेरी गली का ये हाल है। ठीक है, तो ये उपनिवेशवादी परिप्रेक्ष्य था यहाँ पर। अब आगे हम बात करें राष्ट्रवादी परिविचार के बारे में, तो राष्ट्रवादी विचारक के अंदर में सबसे पहले आते हैं, यहाँ पे कहते क्या है राष्ट्रवादी विचारक होता क्या है, यहाँ पे राष्ट्र के ही बात कर रहे हैं, राष्ट्र की भावना आती है तो राष्ट्रवादी विचारक के तौर पे जाने गए। यहाँ पे कहा जाता है कि राष्ट्रवादी लेखकों ने लेखकों ने इसे कुछ सीमा तक स्वीकार किया। जो उपनिवेशवादी बोला ना, जिन्हें जितने भी विचारक आए उपनिवेशवादी विचारक आए, उन्होंने बोला कि भारत के अंदर में एकता की कमी है, भारत की भौगोलिक स्थिति ये है। जिस तरह से मैंने बोला कि मैं इसको मंजूर करता हूँ, मैं एक्सेप्ट करता हूँ इन चीज़ों को, उसी तरीके से राष्ट्रवादी जो लेखक थे उन्होंने इन चीज़ों को स्वीकार किया कि हाँ इस तरह से चीज़ें तो हैं, हमारे अंदर में ये कमी तो है, ये राष्ट्रवादी लेखकों ने भी माना, ठीक है, इस तरीके से माना उन्होंने। परंतु भारत और लोगों को खारिज करने का विरोध ये गलत माना उन्होंने, ठीक है। यहाँ पर राष्ट्रवादी लोग कहते हैं कि हमारे अंदर कमी है ये बताना सही है, पर आप भारत को और भारत के लोगों को ही खारिज कर दो कि नहीं ये गलत लोग हैं, अब क्या लोग क्या जमीन छोड़ के चले जाएंगे, तो उसके कारण से यहाँ पे ये उसका विरोध करते हैं। राष्ट्रवादी लेखकों के दो दृष्टिकोण देखने के लिए मिलते हैं। राष्ट्रवादी लेखकों के दो दृष्टिकोण कौन कौन से हैं, किस तरह से हैं? तो एक दृष्टिकोण में कहा जाता है कि पश्चिम प्रभाव में राष्ट्रवादी विचार का आगमन हुआ, ठीक है। जो पश्चिम लोगों का प्रभाव था, जैसे मान लो ब्रिटेन ने हमारे ऊपर कब्जा किया तो पश्चिम से आए थे ना, तो उनके प्रभाव के कारण से ही हमने राष्ट्रवादी विचारधारा को अपनाया और राष्ट्रवाद की ओर बढ़े और अब भारत की आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ने लगे। पहला विचारधारा ये कहता है। दूसरा राष्ट्रवादी विचारक ये कहता है कि अन्य के अनुसार भारत में प्राचीन इतिहास से ही विद्यमान था जो राष्ट्रवाद है, ठीक है। अन्य विचारक, अन्य इतिहासकार ये कहते हैं कि भारत के अंदर में जो राष्ट्रवाद आज आप देखने के लिए मिलता है आपको, ये प्राचीन इतिहास से विद्यमान था। ये नहीं है कि अंग्रेजों को हमने देखा उसके बाद हमने स्टार्ट कर दिया राष्ट्रवाद। ये इस तरह से दो अलग अलग यहाँ पे दृष्टिकोण हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले आते हैं उदार राष्ट्रवादी आते हैं। उदार राष्ट्रवादी क्या कहते हैं? उदार राष्ट्रवादी यहाँ पर कहते हैं कि पश्चिमी शिक्षा और स्वतंत्रता के विचारों का प्रसार राष्ट्रीयता निर्माण के लिए उत्तरदायी था। जो भी हम पश्चिमी लोगों से शिक्षा ले रहे थे, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट बना राष्ट्रवादी भूमिका के लिए, राष्ट्रवादी विचारधारा के लिए। यहाँ पे ये बेस बन के आता है, ये यहाँ पर कहते हैं उदारवादी राष्ट्रवादी, उदारक राष्ट्रवादी। यहाँ पे आगे वो बोलते हैं कि अंग्रेजी शिक्षा मध्यम वर्ग को राष्ट्रीय चेतना जागृत करने का संदेश देती है, ठीक है। जो मध्यम वर्ग था, लोग मध्यम वर्ग थे, उनकी राष्ट्रीय चेतना किस तरह से जागृत हो, वो अंग्रेजी शिक्षा से उन्होंने सीखा। भारतीयों ने स्वतंत्रता के मार्ग की तलाश शुरू कर दी, राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई। जैसे देखो भारत के लोग क्या हुए कि स्वतंत्रता के लिए लड़ने लगे, तो उसके बाद ही जाकर राष्ट्रीय कांग्रेस जो था उसकी स्थापना की जा की गई, ठीक है। और वो एक राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना करना भारत के लिए मतलब एक राष्ट्र आज़ादी का मार्ग को प्रशस्त करने जैसा था, ठीक है, आगे बढ़ने जैसा था। कैसे? क्योंकि जो बहुत सारे लोग थे भारत के, जो बहुत सारे इतिहासकार रहे, विचारक रहे, उनका ये मानना था कि कांग्रेस एक ऐसा बेस देगा, आधार देगा, जहां से जहां से लोग क्या करेंगे, अपनी विचारधारा को रख सकेंगे और अंग्रेजों तक पहुंचा सकेंगे और आज़ादी की लड़ाई लड़ सकेंगे। पर वो हर बार ये भूल जाते थे कि ये जो कांग्रेस है इसको अंग्रेजों ने ही बनाया है और अपने लिए बनाया, अपने सहूलियत के लिए बनाया है। पर समय के साथ क्या होता है, कांग्रेस के अंदर में भी परिवर्तन होता है, कांग्रेस की विचारधाराओं के अंदर में परिवर्तन होता है, ठीक है। पहले जो कांग्रेस था वो अंग्रेजों के लिए वर्क करता था, ठीक है। उसके बाद में धीरे धीरे इनके विचारधारा में परिवर्तन होता है और एक राष्ट्रवादी विचारधाराओं के साथ में वो आगे बढ़ना शुरू कर देता है, ठीक है। आगे ये उदार राष्ट्रवादी कहते हैं कि अंग्रेजी शासन के खिलाफ विद्रोह का रोष बढ़ना, ठीक है। अब जैसे अंग्रेज जो कांग्रेस था कांग्रेस की जो विचारधारा थी धीरे धीरे अंग्रेजों से हटते हुए, उपनिवेश से हटते हुए राष्ट्रवादी की ओर स्विच हुई, क्योंकि उसने देखा कि लोगों के अंदर में आक्रोश है, रोष है, बहुत ज़्यादा गुस्सा है, ठीक है। और वो रोष के नतीजा ये निकला कि अठारह सौ सत्तावन में, अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था वो हुआ, ठीक है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, ठीक है। और ये अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था इसके बाद ही अंग्रेजों को ये एहसास हुआ कि भैया ये तो बहुत खतरनाक लोग हैं, ये सारे ऐसा हो सकता है। उसके बाद कांग्रेस पार्टी की स्थापना की गई, उसके बाद में कांग्रेस पार्टी की स्थापना हुई, ठीक है। और कांग्रेस पार्टी का क्या सन था ये आपको इस वीडियो के लास्ट में बताना है, ठीक है। कमेंट करके बताइए कांग्रेस पार्टी की स्थापना कब की गई थी, किस सन में की गई थी, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन के युद्ध के बाद जो हमारा विद्रोह हुआ उसके बाद में कांग्रेस पार्टी की स्थापना की गई। कांग्रेस पार्टी की जो स्थापना का मेन मोटिव था अंग्रेजों का कि जो भी इस तरह के विद्रोह होते हैं उसको रोकना, ठीक है, वो हमें डायरेक्टली मैसेज मिले, इस तरह का विद्रोह ना करे, ठीक है, वो हमें बताकर सूचित करके ग्रुप के थ्रू हमें पता चले, उसके लिए उन्होंने कांग्रेस की स्थापना करी। और कांग्रेस की शुरुआती जो विचारधारा थी वो औपनिवेशिक विचारधारा के समर्थक थी, ठीक है, जो भी उसके अध्यक्ष बने वो सारे औपनिवेशिक विचारधारा के समर्थक थे। बाद में धीरे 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 करके समय के साथ में क्या होता है, इसमें राष्ट्रवादी विचारधारा का विलय बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और वो <coughs> राष्ट्रवादी विचारधारा की ओर स्विच कर जाते हैं। दोस्तों सॉरी यार, मुझे ना थोड़ा तबीयत खराब है तो यहाँ पे बस करते हैं। यहाँ तक समझ में आता है आपको। यहाँ पे राष्ट्रवादी विचारधारा के कुछ विचारक आते हैं। विचारक में हमने पहले सबसे पहले पढ़ा उदार राष्ट्रवादी का। यहाँ पे आते हैं आर के मुखर्जी करके एक विचारक आते हैं, वो क्या कहते हैं इनके बारे में भी हम बात करते हैं। आर के मुखर्जी का कहना है कि भारत एक महान था, ठीक है, महान देश था और प्राचीन काल से ही वो महान है, ठीक है, उसके अंदर में कोई शक नहीं है आर के आर के मुखर्जी के अनुसार, ठीक है। साथ साथ वो कहते हैं आर के मुखर्जी, ठीक है, ये कहते हैं कि भारत एक महान देश था और प्राचीन काल से ही महान था, ठीक है, आरंभ से ही भौगोलिक एकता विद्यमान थी इसके अंदर में। जो लोग कह रहा था ना कि एकता नहीं है, उसके अंदर में एकता पहले से ही थी, ये मान के चलते हैं। राष्ट्रवाद के विचार पहले से ही भारत के अंदर में मौजूद था, ये भी ये बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे कहते हैं इसके बाद ये तो आर के मुखर्जी इतना बोल के जाते हैं कि भारत पहले से महान था, एकता इसके अंदर पहले से ही थी, राष्ट्रवाद की विचारधारा हमारे भारत में पहले से ही था, ठीक है, ये बोलते हैं आर के मुखर्जी। उसके बाद लाला लाजपत राय आ जाते हैं, ठीक है, लाजपत राय यहाँ पे बोल के जाते हैं, लाजपत राय अगले विचारक के, राष्ट्रवादी विचारक के तौर पे आते हैं लाला लाजपत राय। ये कहते हैं भारत पिछले 2000 वर्षों से एक राष्ट्र है। जो अंग्रेज जिसने बोला था कि राष्ट्र नहीं है भारत, यहाँ पे कह के जाते हैं कि 2000 वर्षों से ही भारत पहले से ही राष्ट्र है। आप 200 साल राज कर रहे हो और 200 सालों के अंदर में आपको ये लगा कि राष्ट्र नहीं है भारत, भारत 200 सालों का नहीं भाई 2000 सालों से राष्ट्र है, ये बोल के गए। फिर उसके बाद हमारे रविंद्रनाथ टैगोर आते हैं, ठीक है, तो टैगोर साहब यहाँ पे क्या बोल के जाते हैं, टैगोर साहब भी एक बहुत बड़े विचारक के तौर पे जाने जाते हैं भारत के अंदर में। भारत, वो कहते हैं कि भारत ऐसी सभ्यता थी, टैगोर साहब बोलते हैं भारत एक ऐसी सभ्यता थी जहां ग्रीक, ठीक है, शंख, हूण, तुर्क, पारसी आदि हमलावर के रूप में आए, ठीक है, अलग अलग लोग जो शंख लोग थे आए, हूण लोग आए, तुर्क लोग आए, ग्रीक लोग आए, और आने हमलावर के रूप में आए थे सारे, और आने के बाद वो सारे बस गए। मुगल भी तो हमलावर के रूप में ही आए थे, पर वो बस गए, ठीक है। फारसी, अंग्रेज जो हमलावर के रूप में आए थे, भारत को लूटने के लिए आए थे, पर उन्होंने बस गए और भारत के अंदर में 200 सालों तक राज किया और भारत की यहाँ की संस्कृति को अपने अंदर विलय किया, ठीक है, वो यहाँ की चीज़ें सीखे और अपनी चीज़ें सिखाई, ठीक है। तो ये यहाँ पर टैगोर साहब कहते हैं कि भारत पहले से ही एकताओं का देश है, विविधताओं का देश है, ठीक है, और भारत क्या करता है, एक दूसरे को अपनाता है। यहाँ पे ये मानकर रविंद्रनाथ टैगोर चलते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर का जो जवाब था वो बहुत ज़्यादा एक तरह से मान के चल सकते हो आप कि उन्होंने कोई कविता लिखी और कविता के अनुसार उन्होंने बोल दिया है, ठीक है, मन बहलाने वाला विचारक के तौर पे यहाँ पे देखा जाता है, ठीक है, मैं मुझे ऐसा फील होता है। सुभाष चंद्र बोस, बोस का यहाँ पे कुछ विचार आता है, बोस भी राष्ट्रवादी विचारक के तौर पे जाने जाते हैं। तो सुभाष चंद्र बोस क्या कहते हैं कि एक राष्ट्र पर बल देते हुए कहते हैं कि अनेक विविधताएं हैं भारत के अंदर में, उसके बाद भी बुनियादी एकता का स्वामी है भारत, ठीक है। भारत के अंदर में काफ़ी सारी अलग है, डाइवर्सिटी है, पर वो बुनियादी तौर पर क्या है, एकता का स्वामी है, ये सुभाष चंद्र बोस ने बोला था, ठीक है। उसके बाद ही राष्ट्रवादी इतिहासकार, कई सारे राष्ट्रवादी इतिहासकार आते हैं जिसमें से वो कहते हैं कि राष्ट्रीय आंदोलन के लिए आज़ादी की भावना के अलावा अनेक कारक का योगदान वो मानते हैं, ठीक है। अब वो कहते हैं कि भाई राष्ट्रवादी भावना तो ठीक ठीक है आज़ादी के लिए, पर उसके अलावा भी कोई कई सारे कारण रहे। ये कौन बोलता है, तो राष्ट्रवादी इतिहासकार, ठीक है, इतिहासकार बोलते हैं। अब देखो ये कौन कौन सी चीज़ें रही जिम्मेदार रही, तो जैसे असहयोग आंदोलन हुआ, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किया, ये जिम्मेदार रहा, ठीक है। लिबर्टन बिल आया था, वो जिम्मेदार रहा। आर्थिक कारण, जो अंग्रेज यहाँ से पैसे ले जा रहे थे बाहर, वो एक कारण बनता है भारत की राष्ट्रवादी भावना को जगाने का, भारत की भारत को आज़ाद करने के लिए लोगों के अंदर में जगने का, ये एक कारण के तौर पे ये देखते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे ये इस तरह से ये कारण बताते हैं। आगे मैं बात करूँ दोस्तों, यहाँ पे आता है अगला विचारक मार्क्सवादी नजरिया के अनुसार से। पर सबसे पहले एक बच्चे का कमेंट था पीछे कि सर ये जो आपने जिस तरह से बोला इसका आंसर मैं कैसे लिखूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्मली जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि राष्ट्रवादी विचारक के अनुसार भारतीय राष्ट्रवाद को समझाइए कि उनके अनुसार राष्ट्रवाद क्या है, भारतीय राष्ट्रवाद है, है किस प्रकार से। तो जितने भी मैंने यहाँ पे विचारक बताए, जैसे सबसे पहले मैंने बताया था कि राष्ट्रवादी वो राष्ट्रवाद कहता क्या है, ठीक है, उसके अनुसार क्या है तो वो बता दो, ठीक है। उसके बाद मैंने बताया उदार राष्ट्रवादी वो क्या कहते हैं वो बता दो, आर के मुखर्जी क्या कहा उन्होंने ये बता दो, लाला लाजपत राय ने क्या कहा ये बता दो, टैगोर ने क्या कहा, बोस ने क्या कहा, ठीक है, और राष्ट्रवादी इतिहासकारों ने क्या कहा, इन सबको थोड़ा थोड़ा डिफाइन कर दो अच्छे से, ठीक है, आपका यहाँ पे नंबर अच्छा बन जाता है, ठीक है। और नॉर्मली हिस्ट्री, MA History के अंदर में वर्ड की कीमत होती है कि कितने वर्ड्स में आप आंसर लिख रहे हो, पेज में नहीं होता है, क्योंकि कई बार कमेंट करके बच्चे पूछ रहे होते हैं क्योंकि एग्जाम आ आने वाले हैं, अब वापस से वो चीज़ें सिलसिला स्टार्ट होगा कि सर कितने पेज में लिखें, पेज की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बीस नंबर का क्वेश्चन होता है, आपको पाँच सौ वर्ड्स में लिखने होते हैं, ठीक है, पाँच सौ वर्ड में, तो इतना बड़ा है पाँच सौ वर्ड इनफ हो जाता है, ठीक है। आप उसको थोड़ा सा डिस्क्राइब करके लिखोगे अच्छे से हो जाएगा, और थोड़ा सा बुक पढ़ोगे तो वो हो जाएगा। मैं बस यहाँ पे जो बता रहा हूँ रफली वो समझाने के लिए आपको कि ये ऐसे नहीं ऐसा होने वाला है, ठीक है, समझ में आता है। अब लास्ट एक करते हैं, ठीक है, मार्क्सवादी विचारक के बारे में। मार्क्सवादी का फटाफट करते हैं चार मार्क्सवादी यहाँ पे विचारक आते हैं। मार्क्सवादी विचारक कहते हैं कि भाई भारत के अंदर में किस तरह से क्या चीज़ें हैं, वो अपना टिप्पणी यहाँ पे करते हैं, उसके बारे में हम पढ़ते हैं, थोड़ा सा रफ करते हैं फटाफट। दोस्तों वीडियो में थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस हुई है, ठीक है, तो थोड़ी सी तबीयत खराब है तो उसके लिए सपोर्ट कीजिएगा, ठीक है। और वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और सभी मतलब जो भी वीडियो आप किसी भी चैनल की वीडियो देखते हो तो सभी का एक होप होता है, उम्मीद होती है कि यार मेरा वीडियो अगर वो कोई स्टूडेंट देख रहा है, ठीक है, जो भी पढ़ाने वाला हो चाहे कॉमेडी करने वाला हो कुछ भी हो, तो सबकी एक उम्मीद होती है कि अगर कोई मेरा वीडियो देख रहा है तो वो मस्ट भी सब्सक्राइब करेगा, शेयर करेगा अपने दोस्तों के साथ, और उसको भी कुछ बेनिफिट होगा उस वीडियो को बनाने का, ठीक है। तो मैं भी यही उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आप सभी स्टूडेंट्स के साथ शेयर करोगे, जो भी आपके दोस्त हैं जो MA History पढ़ना चाहते हैं या फिर कोई और कोर्स के लिए इनरोल कर रहे हैं, किसी तरह की जानकारी चाहिए, तो उनके साथ आप वीडियो का लिंक शेयर करेगा, जिससे हमें बेनिफिट हो और हम आगे और भी ज़्यादा अच्छे से आपके लिए पढ़ा सकें। चलिए हम आगे बात करते हैं मार्क्सवादी नज़रिया की। मार्क्सवादी लोग क्या कहते हैं, तो मार्क्सवादी विद्वान जो थे वो राष्ट्रवाद के आर्थिक कारकों को वर्गीय विभेद के साथ ध्यान देते हैं। वो ये मानते हैं कि जो राष्ट्रवादी आर्थिक कारक था उसके कारण से राष्ट्रवाद का उत्पन्न होता है, मार्क्सवादी ये मानकर चलते हैं। साथ साथ में वो कहते हैं उपनिवेशिक परिप्रेक्ष्य का आलोचना, जो उपनिवेश जो उपनिवेशिक परिप्रेक्ष्य था और जिस तरह से उन्होंने बोला कि एकता की कमी थी, ये था वो था, तो इसकी वो आलोचना करते हैं, ठीक है। वो कहते हैं भारत हमेशा से एक राष्ट्र नहीं था, वो आधुनिक समय में एक राष्ट्र बना। मार्क्सवादी यहाँ पे क्या कहते हैं कि भारत हमेशा से तो एक राष्ट्र नहीं था, वो इस बात से एग्री करते हैं, पर साथ साथ कहते हैं कि वो आधुनिक जो अभी का टाइम है ना, आधुनिक समय है, ठीक है, उस समय में वो जाकर वो एक राष्ट्र के तौर पर बनता जा रहा है, ठीक है, यह बन गया है, ये कहकर मार्क्सवादी कहते हैं। मार्क्सवादी एक विचारक आते हैं M N Roy, M N Roy, ठीक है। एम एन राय क्या कहते हैं कि राष्ट्रवादी आंदोलन एक सार्वभौमिक ढांचा था। जो राष्ट्रवादी आंदोलन था ना, एक सार्वभौमिक ढांचा के तौर पे देखा गया, ये एम एन राय कहते हैं। सार्वभौमिक ढांचा होता है क्या, जहां पर सभी धर्म का, सभी जाति का, सभी लोगों का समान भागीदारी हो, ठीक है, तो सार्वभौमिक ढांचा यहाँ पे एम एन राय बोलते हैं। एम एन राय कहते हैं कि भारतीय पूंजीवाद की ओर अग्रसर था, जो भारत के जो भारत था वो पूंजीवाद की ओर बढ़ रहा था, ठीक है, अपने राष्ट्रवाद को लेते हुए पूंजीवाद की ओर भी बढ़ता जा रहा था। भारत में सामंतवाद का पतन हो चुका था, बुर्जुआ वर्ग जो था वो उभर रहा था, ठीक है। भारत के अंदर में क्या हुआ, एम एन राय कहते हैं सामंत वर्ग, ठीक है, जो सामंत वर्ग था उसका पतन हुआ, सामंतवाद का पतन हुआ और जो बुर्जुआ वर्ग था उसकी ओर हम बढ़ रहे थे। साथ साथ में कहते हैं कि भारत के अंदर में मजदूरों की क्रांति की जरूरत थी, ठीक है, मजदूरों द्वारा क्रांति हो सकती थी क्योंकि मजदूरों का जो अधिकारों का दहन हो रहा था वही इस क्रांति को आगे बढ़ा सकते थे, ये एम एन राय कहते थे। पर यहाँ पे मैं गलत मानता हूँ उनको, ठीक है, क्योंकि जब आप कह रहे हो सार्वभौमिक तो सार्वभौमिक में सबका आता है, ना कि सिर्फ मजदूर का या फिर किसी और का, ठीक है, ये चीज़ें भी यहाँ पे देखनी जाती है। दूसरे विचारक यहाँ पे आते हैं मार्क्सवादी नजरिए के अनुसार R P Dutt, R P Dutt. R P Dutt क्या कहते हैं? आरपी दत्त साहब कहते हैं कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह राजवाड़ों का विद्रोह था, इसके अंदर में कोई गरीब और दूसरे जो निम्न वर्ग थे उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया, ये राजवाड़ों का विद्रोह तक सीमित रहा और ये सही भी है। जितने भी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के अंदर में प्रमुख चेहरे देखोगे वो सारे राजवाड़े थे और अपने राज के लिए लड़ रहे थे, क्योंकि अंग्रेजों की जो नीति थी वो राजवाड़ों के खिलाफ थी, ठीक है, उसके लिए वो लड़ रहे थे, तो राजवाड़ों का विद्रोह वो मान के चलते हैं, ठीक है। आरपी दत्त साहब यहाँ पे कहते हैं राष्ट्रीय आंदोलन का नेतृत्व समूह समृद्ध वर्गों के हाथ में था। जो भी राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर में पार्टिसिपेट कर रहे थे उसका जो नेतृत्व था किसके हाथ में था, तो समृद्ध वर्ग में, जो जिसके पास पहले से सब कुछ है उसके हाथ में था, ठीक है। तो अपने अकॉर्डिंग ना, जैसे आप मान लो मेरे पास मेरा पेट भरा हुआ है, ठीक है, और कोई भूखा पेट बैठा हुआ है, तो अगर मुझसे पूछा जाए कि खाना खाओगे तो मैं तो बोलूँगा नहीं नहीं यार मैं नहीं खाऊंगा, पर वो तो खाएगा ना, उसका तो भूख लगी है, ठीक है। तो समृद्ध वर्ग के हाथ में अगर उससे कोई डिमांड मांगी जा रही है, ठीक है, तो वो तो बोलेगा ना कि मैं मेरे पास तो यार है ही है, मैं क्या रहने दे, कोई नहीं, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप किसी के घर पे गए फॉर एग्जाम्पल, आप और आपका दोस्त गया, अब आपको भूख लगी है पर आपका जो देने वाला जो मतलब जिसके घर पे गए वो नहीं दे सकता आपको, क्योंकि आपका दोस्त कह रहा है कि नहीं नहीं यार मेरा तो पेट भरा हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें यहाँ पे देखनी जाती है। इसी तरह का ना आरपी दत्त साहब ने पंडित जवाहरलाल नेहरू के लिए भी कहते हैं, आरपी दत्त साहब नहीं नहीं पर मतलब ऐसा माना जाता है, कई सारे विचारक इस तरह इस बात से एग्री करते हैं कि जैसे जो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, नेहरू जी थे और यहाँ पे जिन्ना जी जो थे, तो इनसे जब अठारह उन्नीस सौ सैंतालीस में पूछा गया कि भैया आपको प्रधानमंत्री बनाया जाएगा, दोनों में से कोई एक ही प्रधानमंत्री बनना था, ठीक है, चाहे जिन्ना बने चाहे नेहरू बने, तो किसको बनाया जाए, तो भाई नेहरू जी ने बोला भाई कोई दिक्कत नहीं है, दो पार्ट करते हैं, एक पार्ट में तुम बन जाओ प्रधानमंत्री, एक पार्ट में मैं बन जाता हूँ। तो इनको क्या फर्क पड़ रहा था, इनके पास पहले से सब कुछ था, इनको कोई दिक्कत नहीं, परेशानी नहीं। अगर किसी गरीब से पूछे होते ना तो वो बोलता कि नहीं भाई एक ही बनेगा, चाहे तू ही बन जा पूरे का, पर पूरा एक ही रहे, तोड़कर क्या बनना होता है। अगर नॉर्मली किसी फैमिली के हेड से पूछोगे कि इस घर के दो टुकड़े करके दोनों को अगर मैं हेड ऑफ द फैमिली बना दूं तो चलेगा, या फिर एक ही हेड ऑफ द फैमिली के नीचे में पूरा परिवार रहना है, ठीक है। तो मुझे लगता है कि इंडिया के ज़्यादातर परिवार एक ही फैमिली को चुनेंगे कि एक ही फैमिली के अंडर में रहना, ठीक है, ना कि दो फैमिली के अंडर में रहना।
तो ये चीज़ें यहाँ पे मैं देखता हूँ, ठीक है, और ये इसके अंदर में कमी है, और कई सारे इतिहासकार इसको सपोर्ट करते हैं। आरपी दत्त साहब आगे कहते हैं कि भारत एक समृद्ध वर्गों के मतलब जो राष्ट्रवादी आंदोलन था समृद्ध वर्गों के नेतृत्व में था, और समृद्ध वर्ग कांग्रेस के प्रभावशाली भूमिका में थी। जो समृद्ध वर्ग थी उसके अंदर में कांग्रेस का जो कांग्रेस था उसके अंदर में प्रभावशाली भूमिका निभाती थी, ठीक है, कांग्रेस को अपने हिसाब से रेगुलेट करती थी। ये आंदोलन क्रांतिकारी होने से रोकते थे, ठीक है, जो समृद्ध वर्ग था वो आंदोलन को क्रांतिकारी होने से ही रोक देते थे, ठीक है, तो आगे बढ़ ही नहीं पाती थी आंदोलन। और इन्हीं के कारण जो असहयोग आंदोलन था वो असफल रहा, ये मान के चलते हैं आरपी दत्त साहब, ठीक है। असहयोग आंदोलन का असफल होने में सबसे बड़ा कारण इन्हीं का मानते हैं। असहयोग आंदोलन भी इन्हीं के कारण असफल हुआ, क्योंकि जैसे ही वो क्रांतिकारी की मोड़ पे जाता था, अब लगता था क्रांतिकारी होने वाले हैं, ठीक है, राष्ट्रवाद की भावना उग्र हो चुकी है, तब वो उस आंदोलन को रोक देते थे, ठीक है, या फिर वो हार मान जाते थे, या जो भी जैसे भी होता था, असफल होने का कारण ये मेन दिखाते हैं आरपी दत्त साहब, ठीक है। यहाँ पे ए आर देसाई करके भी आते हैं एक नए विचारक, ठीक है, A R Desai. A R Desai साहब क्या कहते हैं, ए आर देसाई कहते हैं भारतीय राष्ट्रवाद के पांच चरण हैं, पांच चरण के अंदर में उन्होंने बांटा, जिसमें पहले चरण में कहते हैं आधुनिक अंग्रेजी प्रणाली शिक्षा बुद्धिजीवियों के लिए शुरू किया गया, और राजा राम मोहन राय जैसे जो लोग थे जिन्होंने बुद्धिजीवी मतलब जो अंग्रेजी शिक्षा प्रणाली था उससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट हुआ लोगों को, ठीक है, ये मानकर चलते हैं। जैसे राजा राम मोहन राय के जो कार्य थे, ठीक है, जो समाज के लिए उत्थान के लिए जो कार्य किए गए वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहे लोगों के अंदर में राष्ट्रवाद की भावना जागृत करने के लिए। पहला स्टेप ये मान के चलते हैं। दूसरा स्टेप ये कहते हैं कि नए बुर्जुआ वर्ग जो था वो हितों की प्रतिनिधित्व किया और इसमें शिक्षित व्यापारी वर्गों को शामिल किया, ठीक है। जो बुर्जुआ वर्ग आया, जो मतलब पढ़े लिखों का एक वर्ग आया, उसने क्या किया, हितों के लिए, राष्ट्रीय शिक्षा के लिए, हितों के लिए, व्यापारिक वर्गों के लिए, ठीक है, उसको एक सम्मिलित किया और एक ग्रुप के साथ में आगे बढ़ा, ठीक है। तो दूसरा स्टेप ये मानते हैं राष्ट्रवाद की भावना जागृत करने के लिए, भारतीय राष्ट्रवाद के लिए। यहाँ पे आता है सामाजिक स्तर पर विस्तृत और निम्न स्तर पर निम्न वर्गों को शामिल करना, ठीक है। जो सामाजिक, पहले क्या था, एक लिमिटेड वर्ग के थ्रू ही आंदोलन हो रहा था, जैसे अभी आरपी दत्त साहब ने कहा कि राजवाड़ों का आंदोलन था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या था, सामाजिक वर्ग को जोड़ा गया, निम्न वर्गों को जोड़ा गया, तो इसके कारण से भी राष्ट्रवाद की भावना विस्तार हुई, वहां पे बढ़ती चली गई, ठीक है। और कई सारे जो अंग्रेजों के रूल थे वो एक कारण बनता है। यहाँ पे चौथा पॉइंट यहाँ पे दिखाता है कि कई सारे अंग्रेजों के रूल, जैसे रॉलेट एक्ट हो गया, ठीक है, सत्याग्रह का शुरू होना, इस तरह के जो आंदोलन थे या इस तरह आंदोलन जिनके खिलाफ, बिल के खिलाफ में बोला गया, वो सारे कारण बन जाते हैं यहाँ पर, ठीक है, ये मतलब भारतीय राष्ट्रवाद के चरण का उदय का, ठीक है, समझ में आता है। पांचवा ये कहते हैं कि जो कांग्रेस था उसके अंदर में गांधीवादी विचारधारा का प्रसार होना, ठीक है, समाजवादी लोगों का कांग्रेस के अंदर में शामिल होना, ये एक कारण बनता है राष्ट्रवादी विचारधारा का आगे बढ़ने का। क्योंकि कांग्रेस के अंदर में स्टार्टिंग टाइम पीरियड तक तो ये देखा गया कि यहाँ पर जो विचारधारा है वो एक तरह से उपनिवेशवादी विचारधारा तक सीमित थी, पर धीरे धीरे टाइम के साथ में क्या हुआ, उनकी विचारधारा स्विच कर रही थी और राष्ट्रवादी विचारधारा की ओर वो जाने लगी, ठीक है। तो ये यहाँ पे देखा जाता है। आगे मैं बात करूं, यहाँ पर एक लास्ट विचारक आते हैं विपिन चंद्र जी, ठीक है। विपिन चंद्र जी क्या कहते हैं, तो विपिन चंद्र जी कहते हैं कि इनका आर्थिक नजरिया पर पूंजीवाद पर था, ठीक है। यहाँ पे आप उनका जो विपिन चंद्र विपिन चंद्र जी कहते हैं कि इनका जो मेन मोटिव इन्होंने देखा कि आर्थिक नजरिया पूंजीवाद पर था, राष्ट्रीय आंदोलन मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य ने परिवर्तित किया, जो मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य आया वहां पर राष्ट्रीय आंदोलन को परिवर्तित किया, वो राष्ट्रवादी आंदोलन के अंदर में इंक्लूड हुए, वो यहाँ पे देखते हैं। राष्ट्रीय आंदोलन सामाजिक स्तर पर उन्नीस सौ सैंतालीस में मजबूत नहीं था, ये मानकर चलते हैं सामाजिक स्तर पर, क्योंकि सभी वर्गों का उसमें समान योगदान नहीं था, ये विपिन चंद्र जी मानते हैं, ठीक है। साथ साथ वो कहते हैं बुर्जुआ लोकतांत्रिक आंदोलन कांग्रेस का था, कांग्रेस ने ये मतलब एक तरह से कांग्रेस के अंदर में बुर्जुआ वर्ग का ज्यादा दबदबा था, कांग्रेस के अंदर में बुर्जुआ वर्ग का बहुत ज़्यादा दबदबा था, तो ये मान के चलते हैं कि यहाँ पे जो ये लोकतांत्रिक व्यवस्था थी वो बुर्जुआ लोकतांत्रिक व्यवस्था के तौर पर विपिन चंद्र जी देखते हैं। राष्ट्रवादी नेता सम, समाज साम्राज्यवाद का विरोध कर रहे थे, ठीक है। जो राष्ट्रवादी नेता थे वो सिंपली ये कर रहे थे कि वहाँ पे राष्ट्रवाद का विरोध, साम्राज्यवाद का विरोध करना है। जितने भी राष्ट्रवादी विचारक आए, ठीक है, चाहे हम वहाँ पे लाला लाजपत राय हों, सुभाष चंद्र बोस हों, ठीक है, तो इन्होंने विपिन चंद्र जी ने बोला कि ये किसी आइडियोलॉजी का विरोध नहीं कर रहे, यहाँ पे साम्राज्यवाद का वो विरोध कर रहे हैं, सिंपल सिंपल साम्राज्यवाद जो उपनिवेश वो जिस तरह से बना रहे ना उसका विरोध कर रहे, वो आज़ादी के लिए लड़ ही नहीं रहे, उसका वो विरोध में लड़ रहे कि तुम इस तरह से कर क्यों रहे हो, ठीक है। यहाँ पे ये देखा गया, तो ये चीज़ें यहाँ पे विपिन चंद्र जी बोलते हैं, ठीक है। एक लास्ट आते हैं सुमित सरकार करके आते हैं, तो ठीक है, सुमित सरकार आते हैं तो सुमित सरकार क्या देखते हैं कि उदारपंथी और नरमपंथी, जो गरम दल नरम दल था ना, तो उदारपंथी नरमपंथी दो भागों में बटा हुआ था भारत यहाँ पे, ठीक है। वो विकल्पवाद का ऑप्शन था लोगों के सामने में कि दोनों में से किसी एक को चुन सकते हैं। और बंगाल में स्वदेशी आंदोलन के अंदर में शिक्षित जाति का बहुत ज़्यादा योगदान रहा, ठीक है, एक एक तरफा देखा जाता है शिक्षित जाति का उसमें रूल, ठीक है। तो ये चीज़ें वो नोट करते हैं और ये इसके लिए वो बोलते हैं कि भाई यहाँ पे सभी वर्गों का समान भागीदारी नहीं देखने के लिए मिलती है भारत के राष्ट्रवाद में, भारतीय राष्ट्रवाद के अंदर में। यहाँ पे सुमित सरकार आके लास्ट ये बोल के जाते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो ये टोटल इस तरह से इतने सारे विचारकों का मैंने नाम बताया, यहाँ पर आते हैं। लेक्चर बेस था, आपको सबको सुनना पड़ेगा ध्यान से और नोट डाउन करके लिखना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं क्वेश्चन बुक के क्वेश्चंस पे जाऊँ कि क्या क्वेश्चंस आता है, दो सेकंड यहाँ पे थोड़ा वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे तीन क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है, मेनली तीन क्वेश्चन दे रखा है। तो क्वेश्चन क्या क्या है, तो पहले में तो आ जाता है कि आपका भारतीय राष्ट्रवाद है कैसा, तो उपनिवेशवाद को लेकर, ठीक है, और उप, उपनिवेशवाद को लेकर और राष्ट्रवाद को लेकर किन किन जगहों पे भारतीय राष्ट्रवाद किस तरह से है वो यहाँ पर पूछा जाता है। पहला मुख्य अंतर पूछा जाता है, ठीक है, जैसे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन पर उपनिवेशवादी और राष्ट्रवादी विचारकों के बीच में क्या अंतर है ये बताइए। जैसे राष्ट्रवाद, उपनिवेशवादी क्या मानते हैं, भारत को एक राष्ट्र नहीं मानते, पर ये राष्ट्र मानते हैं। ये कहते हैं भारत के अंदर में एकता नहीं है, ये कहते हैं भारत के अंदर में एकता है। ये कहते हैं भारत के अंदर में जो राष्ट्रवाद की भावना नहीं है, पर ये कहते हैं कि भाई 2000 सालों से राष्ट्रवाद की भावना है, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें चलती है, दोनों के बीच में अंतर बताना है आपको, और जो मैंने पढ़ाया था, बताया था ऊपर में, उसके बेस पे आप अंतर बना सकते हो। तीसरा यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे आता है, भारतीय राष्ट्रवाद और मार्क्सवादी इतिहास लेखन के बुनियादी बिंदु क्या थे, मार्क्सवादी ने क्या क्या बोला, ठीक है, जो भी विचारक आए वहाँ पे क्या क्या उन्होंने बोला वो आप यहाँ पे बता सकते हो, जो मैंने जस्ट अभी आपको बताया है। तीसरा यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि बिपिन चंद्र, जो लास्ट में मैंने बिपिन चंद्र के बारे में पढ़ाया था, और सुमित सरकार, लास्ट के जो सेकंड लास्ट और सेकंड लास्ट जो दो विचारक आए, इनके विचार और आरपी दत्त और आरपी ए आर देसाई के जो विचार थे वो अलग अलग क्यों हैं, ठीक है, इनको लेकर बताना है, इन्होंने क्या बोला, इनका विचार अलग अलग क्या है, ठीक है, वो यहाँ पे डिफाइन करना है, ये भी मैंने अभी बताया था आपको, ठीक है। तो इस तरह से जो MHI 09 का लेसन 3 है ये हमने कंप्लीट किया दोस्तों। आप सबसे सॉरी बोलूँगा कि थोड़ा सा बीच में डिस्टर्बेंस हुआ, तो I am not feeling well, फिर भी मैंने किया, कल भी मैं ट्राई कर रहा था पर मैं बना नहीं पाया, बट Exam आ रहा है तो मैं ट्राई कर रहा हूँ कि जितनी जल्दी हो सके आपके लिए मैं वीडियो बनाऊँ, ठीक है। तो बस आपकी सपोर्ट की जरूरत है दोस्तों, आप सपोर्ट कीजिए एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए, अपने दोस्तों तक जरूर ये वीडियो पहुँचाइए, ठीक है। Friends, thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best, thank you so much for watching me.